तो दोस्तों, जैसे कि आप समझ चुके होंगे कि आज मैं किस टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूँ। आज हम उस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जो कला के तत्वों में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हमने रेखा, रंग, रूप, तान, वर्ण सब चीज़ों को देखा, लेकिन हमने एक चीज़ को छोड़ दिया जो था पोत, यानी कि Texture. अब Texture होता क्या है, जैसे कि आप मेरे पीछे इन सारे टेक्सचर्स को देख रहे होंगे, यानी कि हमारा धरातल जिस पर हम चित्रों को बनाते हैं। हो सकता है वो कपड़ा भी हो, वो कैनवास हो सकता है, कागज़ हो सकता है, या किसी पेड़ की छाल हो सकती है। यानी कि जिस भी धरातल पर हम चित्र बना रहे हैं वही हमारा पोत कहलाता है। अगर हम पूरे के पूरे पृथ्वी पर और अगर हम इन सारी पोत को देखें, इन टेक्सचर्स को देखें, तो हम पाएंगे कि इनमें जब हम चित्रकारी करते हैं तो अलग-अलग पोत पर अलग-अलग प्रभाव उत्पन्न होता है। तो आज हम Texture पे बात करेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है चित्रकारी में या किसी भी अन्य कला में। नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri tulika_darshan चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम चल गया है, आज हम पोत के बारे में बात करेंगे, यानी कि Texture के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम उसकी परिभाषा को देखते हैं। पोत की जो परिभाषा है, धरातल का गुण ही Texture कहलाता है। यानी कि किसी भी धरातल का जो भी गुण है, चाहे वो आप उसको नेत्रों के द्वारा अनुभव करते हैं या स्पर्श के माध्यम से अनुभव करते हैं, वही धरातल का गुण कहलाता है पोत, यानी कि Texture. तो आज हम इस एपिसोड में पोत के बारे में अधिक जानकारी देखेंगे कि पोत कितने प्रकार के होते हैं, पोतों का वर्गीकरण कैसे किया जाता है और वे कौन-कौन सी पद्धतियां हैं जिनके द्वारा हम पोत के गुण का उपयोग करते हुए अपने चित्र को बहुत ही आकर्षक बना सकते हैं। तो एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ पोत की परिभाषा। किसी भी धरातल का गुण ही पोत कहलाता है, यानी कि जो भी धरातल आप प्रयोग में लाते हैं उसका जो भी गुण है वही Texture कहलाता है। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर Texture दिखाई दे रहे हैं, जिसमें ईंट, कपड़ा और सैंड पेपर और कार्डबोर्ड है। तो इन चारों का Texture अलग-अलग है, यानी कि अगर आप इन चारों वस्तुओं को छूते हैं या अपने नेत्रों से देखते हैं तो आपको इनके Texture का पता चल जाता है, यानी कि इनके धरातल के गुण का पता चल जाता है कि कौन सी चीज़ खुरदरी है, कौन सी मखमली है, कौन सी जो है चिकनी है और कौन सी, अ, जो है काफ़ी रफ सरफेस वाली है।
अब देखते हैं पोत का वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ Texture. देखिए, Texture जो है तीन प्रकार का है, प्राप्त, अनुकृत और सृजित। अब इनको डिटेल में देखते हैं। प्राप्त Texture यानी कि फाउंड Texture वह होते हैं जिनके अंतर्गत वे सभी धरातल आ जाते हैं जो प्रकृति और मानव निर्मित वस्तुओं में होते हैं, चाहे पत्थर हो, लकड़ी हो, कोयला हो, या हमारा कैनवास बोर्ड होता है, प्लाई बोर्ड होता है या कंक्रीट होता है, ये वे सारे के सारे जो हैं प्राप्त Texture की श्रेणी में आते हैं। दूसरा वर्गीकरण होता है अनुकृत यानी कि कॉपीड। अनुकरण पद्धति द्वारा निर्मित पोत इसके अंतर्गत आते हैं। अब यह अनुकरण पद्धति के माध्यम से जिन पोतों का निर्माण होता है उनमें वे पोत आ जाते हैं जिनको मानव किसी अन्य चीज़ों से प्रभावित होकर के बनाता है। फर्ज कीजिए कि जैसे हम आजकल घरों में टाइलें लगा रहे हैं और उनमें जो हम Texture लगाते हैं वो किसी पत्थर का भी हो जाता है या किसी रेतीले पत्थर का भी हो सकता है। यानी कि जो Texture हम चाहते हैं कि हम उसका उपयोग करें, लेकिन हम उस Texture को उस रूप में उपयोग नहीं कर पाते जिस रूप में वो प्रकृति में विद्यमान है, तो हम उसका एक मिनिएचर फॉर्म के रूप में उन टेक्सचरों का उपयोग करते हैं। पोत का तीसरा वर्गीकरण होता है सृजित यानी कि क्रिएटेड। यह प्राप्त व अनुकृत दोनों पोतों से भिन्न है। इसमें कलाकार अपने यंत्रों, रंगों तथा अन्य साधनों के माध्यम से पोत का सृजन करता है। अब यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि जब कोई चित्रकार अपने रंगों के माध्यम से या अन्य यंत्रों के माध्यम से अपनी कैनवास या अपने धरातल पर किसी नए पोत का सृजन करता है, उसे सृजित पोत कहा जाता है। आपने बहुत बार देखा होगा कि कई कलाकार जो है रंगों को चाकू पर लेकर के कैनवास पर मोटी मोटी तह लगा देते हैं और जब वो सूख जाता है तो एक किस्म का नया पोत सृजित हो जाता है। बहुत सारे कलाकार अनेक यंत्रों का उपयोग करते हैं पोत सृजन करने में यानी कि Texture बनाने में। तो इस प्रकार के जो भी Texture होते हैं उन्हें क्रिएटेड Texture कहते हैं। अब हम देखते हैं पोत एवं अंतराल में क्या संबंध होता है और इसका क्या प्रभाव हमारे चित्र पर पड़ता है। पोत को तो आप समझ गए कि यानी कि धरातल का गुण। अब अंतराल क्या हुआ? अंतराल को ही कहा जाता है धरातल यानी कि स्पेस, जिस पर चित्रकारी या कोई भी कलाकार अपना कला सृजन का कार्य करता है। तो अंतराल के अंदर ही पोत होते हैं। चित्र में अंतराल की एक रस्ता को पोत की सहायता से भंग किया जा सकता है और उसमें रुचि जागृत की जा सकती है। अगर आप किसी बड़े कैनवास पर कार्य कर रहे हैं और उसमें एक ही Texture है तो कहीं ना कहीं उसमें बोरियत आ सकती है। इसलिए उस निरसता या एक रस्ता को ख़त्म करने के लिए कई चित्रकार एक ही कैनवास पर अलग-अलग टेक्सचरों का निर्माण करते हैं और उसके द्वारा अपने नए कला सृजन को करते हैं और वो देखने में भी काफ़ी आकर्षक होते हैं।
उदाहरण के लिए अगर मैं आपको कोलाज का एग्जाम्पल दूं तो आपने देखा होगा कि कोलाज जब हम बनाते हैं तो उसके अंदर कई प्रकार के टेक्सचरों का इस्तेमाल करते हैं। कहीं पर उसमें कपड़े का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, कहीं पे टाट का इस्तेमाल कर लेते हैं, कहीं पे लकड़ी की तीलियों का इस्तेमाल कर लेते हैं। यानी कि आपको जो भी कुछ सामग्री कोलाज के अंदर आपने संयोजित करनी होती है तो उसके बाद जो उसमें एक टेक्सचरल इफेक्ट आता है वो इन्हीं अलग-अलग Texture के कारण आता है। तो कोलाज काफ़ी बढ़िया उदाहरण है पोत एवं अंतराल के संबंध को दर्शाने का। अब देखते हैं पोत एवं संयोजन के सिद्धांत। पोत के द्वारा चित्रकार संयोजन में निम्न लाभ प्राप्त कर सकता है, यानी कि अगर चित्रकार अलग-अलग टेक्सचरों का इस्तेमाल करे तो उसमें उसे निम्न लाभ प्राप्त हो सकते हैं। तो पहला संयोजन होता है विरोधाभास, यानी एक पतले रंग का वास तथा उसके साथ रेतीले मोटे तल का प्रयोग। आपने कई बार किन्हीं पेंटिंगों में देखा भी होगा कि कहीं पर बहुत ही जो है पतला रंग लगाया जाता है और उसके साथ में रेतीले मोटे तल का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जब आप उसको छूते हैं तो आपको कुछ सैंड पेपर का सा अनुभव होता है। तो ये एक विरोधाभासी प्रभाव उत्पन्न हो जाता है यहाँ पर कलर और Texture के बीच में, तो ये भी काफ़ी आकर्षक लगता है। दूसरा संयोजन होता है संगति का, एक ही ऊष्मा वाले पोत का प्रयोग। अब यहाँ पर एक ही ऊष्मा वाले पोत जो कहा गया है, तो यहाँ पर जैसे आपने देखा भी होगा कि एक ही परिवार के रंग, यानी कि एक ही फैमिली की जब हम रंगों की बात करें तो उनके अंदर एक अंतर संबंध होता है। इसी प्रकार जो भी पोत होंगे उनके अंदर भी अंतर संबंध होता है। तो एक ही ऊष्मा वाले जो पोत होते हैं उनको अगर आप इस्तेमाल करेंगे, उनकी संगति के साथ, एक हारमोनी के साथ उनको क्रिएट करके किसी चित्र का निर्माण करेंगे तो वो संयोजन भी काफ़ी प्रभावशाली बन जाता है। तीसरा संयोजन होता है पुनरावृत्ति, एक ही पोत का बार-बार प्रयोग करना। अगर किसी चित्र में एक ही पोत बार-बार प्रयोग किया जाता है तो उसमें दो गुण आ जाते हैं, या तो वो बहुत ही आकर्षक बन जाएगा या तो वो बहुत ही जो है उसमें आकर्षण की कमी हो जाएगी। तो ये भी कई बार चित्रकार इस तरीके के पुनरावृत्ति करते हैं अपने टेक्सचरों का उपयोग करने में। चौथा संयोजन होता है संतुलन का, आकारों के मध्य पोत द्वारा संतुलन उत्पन्न करना, यानी कि जब आप किसी बड़े से चित्रतल पर बहुत सारे आकार बनाते हैं तो उनके मध्य अगर आपको संतुलन बैठाना होता है तो आप पोत का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। पांचवा है एकता, आकार, वर्ण और तान के बीच पोत द्वारा उचित तालमेल बनाना, यानी कि शेप्स, कलर और टोन के बीच में अगर आपको बैलेंस बनाना है, उनके बीच में जो है यूनिटी लानी है, तो आप पोत के माध्यम से भी तालमेल बना करके अपने चित्र को संतुलित बना सकते हैं, उसमें एकता का भाव जागृत कर सकते हैं।
तो ये था हमारा आज का अंक जिसमें हमने Texture के बारे में बात की। हालांकि ये जो चैप्टर है काफ़ी छोटा है, तो इसमें बहुत ज़्यादा आपको प्रश्न पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए आप इसके सारे के सारे फैक्ट को ध्यान से याद कीजिएगा। और हमारे आज के अंक का प्रश्न है, निम्न में से कौन धरातलीय आलेखन को प्रदर्शित करते हैं? देखिए यहाँ पर विकल्प है बेडशीट, पर्दे, कपड़े या उपरोक्त सभी। तो निम्न में से कौन धरातलीय आलेखनों को प्रदर्शित करते हैं? तो आपको इस प्रश्न का जवाब कमेंट में देना होगा। पिछले अंक में हमने आपसे प्रश्न पूछा था, अवनी बाबू यानी कि अविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा बनाया गया उनका अंतिम चित्र कौन सा है? और विकल्प दिए थे हमने आपको भारत माता, महाप्रयाण, शाहजहां के अंतिम दिन और यात्रा का अंत। तो अवनी बाबू का जो अंतिम चित्र था वो था महाप्रयाण। तो इस प्रश्न का सही जवाब दिया है कविता नाथ जी ने, नृपेंद्र कश्यप जी ने, शीशपाल सिंह जी ने, श्रेया मिश्रा जी ने और विनय कौशल जी ने। आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं, आपने सही जवाब दिया।
तो दोस्तों ये था tulika_darshan चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने पोत यानी कि Texture के बारे में जाना और जाना कि किस प्रकार Texture के प्रभाव से हम अपने चित्रों को प्रभावशाली बना सकते हैं। I hope आपको आज के एपिसोड की जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी। और अगर आप हमारे साथ में नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भी हमेशा ऑन रखिएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले अंक में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।